संत शिरोमणि आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज की जय। और हम योग प्रणेता पूज्य गुरुवर श्री प्रणम्य सागर जी महाराज की जय। ओम अरहम नमः। श्री TattvarthSutra के शंका समाधान सत्र में आप सभी का स्वागत है। आज पूज्य श्री के द्वारा आपकी की गई शंकाओं का समाधान किया जाएगा। यदि आप भी अपनी शंकाएं भेजना चाहते हैं तो विजिट कीजिए ttv.arham.yoga और हमारे शंका समाधान फॉर्म को फिल कीजिए। सत्र संबंधी शंकाओं का समाधान स्वयं पूज्य श्री करेंगे। इस कक्षा की सभी जानकारियां जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट ttv.arham.yoga को विजिट कर सकते हैं। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं cut.ly/tattvarth पर। इस कार्यक्रम के प्रसारण में पुण्यार्चक बनकर आप धर्म प्रभावना कर सकते हैं और पुण्यार्जन भी कर सकते हैं। आप टीम अरहम को nine eight one zero four three six nine four zero पर संपर्क कर सकते हैं। चलिए पूज्य गुरुवर के चरणों में चलते हैं।
Sambhav jain Udaipur से पूछ रहे हैं, नमोस्तु गुरुदेव, किसी जीव का आयु बंध निगोद में हुआ तो इतने कम समय में जन्म मरण होता है, तो इनमें भी विग्रह गति होती है क्या, और बार-बार आयु बंध होता है?
बार बार
आयु बंध होता है।
आयु बंध तो तब तब होगा जब जब वह जीव नया शरीर धारण करेगा। और रही बात समय की, तो उसकी आप चिंता न करें, बहुत कम समय में भी आयु बंध होता रहता है, क्योंकि इससे भी कम समय, जैसे श्वास का अठारहवां भाग, तो श्वास के अठारहवें भाग में ही वह जीव जन्म भी ले रहा है, उतनी उसकी आयु भी है, और अगले जन्म के लिए वो उसी में आयु का बंध भी करके मरण भी कर रहा है। तो श्वास के अठारहवें भाग में लगातार जन्म मरण भी उसके चलते रहते हैं। तो ये जो लगातार जन्म मरण है, ये सब आयु बंध के बिना नहीं होते हैं। तो आयु बंध के लिए बहुत कम समय लगता है और वह समय उसकी उसी जीवन में हो जाता है जितनी उसको आयु मिली है, चाहे वो आयु कितनी ही कम क्यों ना हो। तो इसमें हमें आश्चर्य नहीं करना चाहिए, सिद्धांत की सूक्ष्मता को समझते हुए इस पर हमें विश्वास करना चाहिए।
Kamlesh jain Gohad से पूछ रहे हैं, नमोस्तु गुरुदेव, घर में बच्चा पैदा होने पर मोबाइल में class attend कर सकते हैं क्या?
हम्म, हम्म, हम्म।
पहली बार प्रश्न पूछ रही हूँ, यदि कोई गलती हो तो क्षमा करें।
हाँ हाँ, क्षमा तो सबके लिए पहले ही। <laughs> मोबाइल में class attend करने में ऐसी कोई बाधा इसलिए नहीं है क्योंकि मोबाइल शास्त्र नहीं है।
आप उसको किसी भी रूप में और चीज़ें देख रहे हैं, उससे अच्छा है कि आप कुछ अच्छा सुन रहे हैं, है ना, लेटे लेटे या बैठे बैठे जैसे भी। तो अगर आप कुछ अच्छा शुभोपयोग बनाए रखना चाहते हैं तो इस तरह से करने में कोई ऐसी बाधा मुझे समझ में नहीं आती है। जैसे आप लोग क्षमा मांग लेते हैं, ऐसे हम भी जिनवाणी माता से क्षमा मांग लेते हैं कि अगर कभी कुछ गलती हो जाए तो क्षमा कर देना, है ना।
कविता जैन जी कानपुर से पूछ रही है, नमोस्तु गुरुवर, किस अवस्था में संसारी जीव तेजस और कार्मण शरीर के बिना रहता है?
नहीं नहीं, संसारी जीव कभी भी तेजस और कार्मण शरीर के बिना रह नहीं सकता। ये तो आपको दूसरे अध्याय का अध्ययन करके अच्छे ढंग से समझ में आ जाना चाहिए, क्योंकि उसमें लिखा हुआ है कि ये दो शरीर अनादि संबंधे च, इनका संबंध अनादिकाल से है और तब तक रहेगा जब तक कि यह जीव मोक्ष को प्राप्त नहीं होगा। यानी ये शरीर तो चौदहवें गुणस्थान में अरिहंत बनने के बाद भी तेरहवें गुणस्थान के बाद चौदहवें गुणस्थान में जब मोक्ष जाने से पहले बिल्कुल अंत समय तक भी ये शरीर रहते हैं और जैसे ये शरीर छूट जाते हैं उस जीव का मोक्ष कहलाता है। तो इसलिए संसार अवस्था में तो इनका अभाव कदापि संभव नहीं है।
नमोस्तु गुरुदेव, जागृति जैन जी गाजियाबाद से पूछ रही हैं, क्या तेजस शरीर को aura कह सकते हैं? यदि हाँ तो aura तो तेजस्वी योगी मुनि महाराज का किलोमीटर तक फैला रहता है, तो क्या आत्म प्रदेश भी इसके साथ साथ इतनी दूर तक रहते हैं? यदि नहीं तो aura को कैसे डिफाइन करेंगे?
आपने ही प्रश्न कर लिया, आपने ही उत्तर दे लिया, अब हम क्या डिफाइन करें। <laughs> अब जब आपने ही मान लिया कि aura का मतलब ही तेजस शरीर है, तो आप उस तेजस शरीर को ऐसा क्यों समझ रहे हैं कि वो उससे आत्मा के प्रदेश बाहर निकल रहे हैं? शरीर की अपनी एक कांति होती है, शरीर की अपनी एक लाइट होती है, एक एनर्जी होती है। वो एनर्जी जो है aura के रूप में आप स्वीकार करना चाहिए। तो उस एनर्जी को ऐसा ना समझें कि वो किलोमीटरों तक फैलने वाला तेजस शरीर है, वो उससे रिलेटेड एक क्वांटम एनर्जी है वो, और उस एनर्जी को हमें इस रूप में मानना चाहिए कि वह उसकी एक शक्ति के माध्यम से बनने वाली उसकी एक ऊर्जा है जो हमें दूर दूर तक उसके रूप में दिखाई देती है। अब जैसे चमक है, लाइट है, तो वह लाइट को हम ऐसा नहीं कह सकते कि ये बल्ब की लाइट जो है वहाँ से अगर कहीं दूर तक जा रही है तो बल्ब भी वहाँ से वहाँ तक चला गया, वो उसकी लाइट गई। तो लाइट और बल्ब में जैसे अंतर होता है, ऐसे ही आपको तेजस शरीर और उसकी कांति, उसके औरे में अंतर मानना चाहिए।
निधि जैन जी गाजियाबाद से पूछ रही हैं, नमोस्तु गुरुवर, सम्मूर्छन के अंदर पंचेंद्रियों का जन्म कैसे और कौन सा होता है? कैसे होता है?
कैसे और कौन सा, मतलब कौन सा जन्म होता है कि कौन से जीव का जन्म होता है। समूर्छन जीव पंचेंद्रिय त्रियंचों में होते ही रहते हैं, बताए भी गए हैं। जो भी ये पानी आनी के जीव रहते हैं, ये सब जलीय मेढक वगैरह हैं, केंचुए हैं, ये सभी समूर्छन जीवी हैं। पंचेंद्रिय जीव की बात आए तो फिर केंचुए को नहीं ले सकते हैं, फिर उसमें मेढक है, मगरमच्छ हैं, मछलियां हैं, ये सभी पंचेंद्रिय जीव ही होते हैं। इन्हें हम तिर्यंच गति के जीव ही कहते हैं।
शोभा जैन जी सहारनपुर से पूछ रही हैं गुरु महाराज, गुरुजी मोह और फर्ज में क्या अंतर है? माँ बच्चे को पालती है, वह फर्ज है या मोह?
ये तो हमारे अपने एटीट्यूड पर डिपेंड करता है, हम किस चीज़ को किस तरह से ले रहे हैं। एक माँ बच्चे को फर्ज के रूप में भी पाल सकती है, एक माँ मोह के रूप में भी पाल सकती है। देखो, एक माँ होती है, एक धाय माँ भी पहले हुआ करती थी। धाय माँ जानते हो? हाँ, कि वह पहले बच्चे का पालन पोषण करने के काम के लिए अलग से रूप में वह नियुक्त रहती थी। तो धाय माँ जब बच्चे को पालेगी तो बच्चे से मोह नहीं करेगी, वो तो उसको अपना फर्ज निभाते हुए उसका पालन करेगी। और जो उसकी रियल माँ होगी वो उससे मोह करेगी। तो मोह में और फर्ज में अंतर देखना है तो उसकी माँ में जो उसको जन्म देने वाली वो और धाय माँ में अंतर देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा।
योगेंद्र जी ग्वालियर से पूछ रहे हैं, नमोस्तु महाराज जी, कक्षा उनचास में बताया गया था कि सौधर्म इंद्र का मूल शरीर उपपात सैया पर ही रहता है। शंका यह है कि उपवास सैया तो सिर्फ जन्म लेने के लिए होती थी, क्या सौधर्म इंद्र के लिए एक्सक्लूसिव उत्पात सैया होती है या अन्य दूसरे देवों के लिए भी होती है?
एक्सक्लूसिव <laughs> उपपात सैया सभी देवों की जो रहती है वह उनकी अपनी अपनी उपपात सैया पर उस शरीर का रहना तब तक होता है जब तक कि उस देव का वहां से मरण नहीं हो जाता। तो शास्त्रों के अनुसार जो देव होते हैं वो विक्रिया शरीर के माध्यम से ही अलग-अलग तरह के क्रियाकलापों में नियुक्त हो जाते हैं। उनका मूल शरीर उपपात सैया पर ही रहता है और ऐसी उपपात सैयाएं जिस देव के लिए जहाँ पर जो नियुक्त है वो वहीं पर रहती है। और इसमें इसी तरह का शास्त्र का उल्लेख है, इसलिए हमें ऐसा ही उसको मानना चाहिए।
विजय कमलकर जी जिंतुर नेमगिरी से पूछ रहे हैं गुरु महाराज, चौबीस तीर्थंकरों के चौबीस सौधर्म इंद्र हो सकते हैं क्या?
चौबीस तीर्थंकरों के चौबीस सौधर्मेंद्र हो सकते हैं। ये तो उनकी सौधर्मेंद्र की आयु पर निर्भर करता है कि वो सौधर्मेंद्र की आयु कितनी है। अब कोई सौधर्मेंद्र पहले से चला आ रहा हो उसकी आयु पूरी होने वाली हो और उसी समय पर कोई दूसरे तीर्थंकर का जन्म हो होने वाला हो, हो गया हो, तो उस समय पर वह उन तीर्थंकरों का जन्म कल्याणक मना करके उसकी आयु पूर्ण हो सकती है। उसके बाद कोई नया सौधर्मेंद्र आ सकता है। ये तो सब आयु के ऊपर निर्भर होने वाली बातें हैं।
शशि जैन जी कानपुर से पूछ रहे हैं गुरु महाराज, अपचय और उपचय का अर्थ क्या है?
उपचय माने इकट्ठा होना, अपचय माने उसका निष्कासन होना, निर्जीर्ण होना। ये दोनों शब्द इस रूप में आते हैं।
राजेंद्र कुमार जी कामन डिस्ट्रिक्ट भरतपुर से पूछ रहे हैं गुरु महाराज, पृथ्वी थाली के समान गोल है या गेंद के समान गोल है?
पृथ्वी को हमें जैसे जम्बू द्वीप है, जम्बू द्वीप को हमें अभी वर्तमान में इस पृथ्वी के रूप में देखना चाहिए और उसे हमें थाली के समान ही समझना चाहिए।
शशि बंजल जी न्यू दिल्ली से पूछ रहे हैं, माँ के गर्भ से कभी-कभी ट्विंस, ट्रिपलेट्स एक्सेट्रा हो जाते हैं, वहाँ जीव एक साथ कैसे आता है?
एक साथ आप तो दो और तीन जीवों में ही घबरा गए हैं? एक साथ तो कई जीव आ सकते हैं, कई जीव एक साथ जन्म लेते हैं, कई जीव एक साथ मरण करते हैं। 923 गिजाई के जीव एक साथ भरत के यहाँ पर जन्म लिए थे, तो ये नहीं कह सकते कि वो एक ही माँ से जन्म लिए थे, लेकिन एक साथ तो आए। तो एक साथ जीवों का आना कोई आपत्तिजनक बात नहीं है, जिनकी आयु एक समान रूप से कहीं पर पूरी हो रही है और उनका कोई भी ऐसा नियोग है या उनके एक समान ऐसे कोई परिणाम है कि वह किसी एक गर्भ में एक साथ उत्पन्न हो रहे हैं, तो इसमें कोई बाधा की बात नहीं है। जीवों के परिणामों की बात है और वह परिणाम उनके आपसी स्नेह के कारण से भी हो सकते हैं, जिसके कारण से वो जीव एक साथ जन्म ले सकते हैं, इसमें कोई आपत्ति नहीं।
डॉक्टर मंजू जैन जी दिल्ली से पूछ रहे हैं गुरु महाराज, वैक्रियिक शरीर के भेद में से अपृथक का अर्थ उदाहरण सहित समझाइए।
विक्रिया होती है दो तरह की, एक अपृथक विक्रिया और एक पृथक विक्रिया। तो अपृथक विक्रिया का मतलब है कि जो अपना शरीर है उसी शरीर को हम किसी दूसरे शरीर के रूप में परिवर्तित कर सकते हैं। इस तरह की जो शक्ति होती है उसको बोलते हैं अपृथक विक्रिया। जैसे कि अगर आपको मोर बनना है तो मोर आप अपना ही शरीर बना पाएंगे, लेकिन जिसमें पृथक विक्रिया करने की शक्ति होगी तो वो अपना शरीर बनाए रखेगा और मोर दूसरा अलग बना देगा, तो ये कहलाएगी उसकी पृथक विक्रिया। तो पृथक विक्रिया में वह अलग जीव बन जाएगा, अलग कोई भी पदार्थ या अस्त्र शस्त्र बन जाएगा, लेकिन अपृथक विक्रिया में उसे स्वयं के को ही उस रूप में परिवर्तित करना होगा, इसको बोलते हैं अपृथक विक्रिया।
नमस्ते गुरुवर, अर्चना जैन जी शंकर नगर से पूछ रही हैं, हाथी का बच्चा जरायुज में आएगा या पूतज जन्म वाला माना जाएगा?
ओहो, सबकी चिंता होने लगी आप लोगों को, है ना।
अब आप लोग देख लेना विशेष रूप से कि उसके ऊपर जेर होता है कि नहीं, है ना। जेर, जेर समझते हैं ना, तो जहां उसके ऊपर ऐसा जेर होगा वह जरायु कहलाएगा, और जहां उसके ऊपर ऐसा कुछ ना दिखे आवरण, उसकी कोई खाल वाल ऊपर से ना हटानी पड़ती हो और वो एकदम से उत्पन्न होने के बाद में ही आ, बैठता भी ना हो, सीधा खड़ा हो जाता हो, दौड़ पड़ता हो, तो फिर आप समझ लेना, है ना। मुझे नहीं लगता कि वो ऐसा होगा, वो जरायु जन्म वाला ही होता है, ऐसा आप देखने की कोशिश करना।
सुनीता जैन जी गाजियाबाद से पूछ रही हैं गुरुवर, नमोत्थु गुरुवर, गुरुवर आज शनिवार अमावस्या को बहुत महत्व देते हैं, क्या यह शुभ होती है?
अब आजकल तो न जाने किन किन चीज़ों को कितना कितना महत्व देते हैं। <laughs> अब हर चीज़ के बारे में पूछोगे तो आपत्ति खड़ी हो जाएगी। हम दूसरे के लिए क्या कहें, अपने ही धर्म में, अपने ही अनेक तरह के लोगों में इस तरह के कई बार आयोजन, समाचार और तरह तरह की बातें आती हैं, तो अपने को उस यही देखना चाहिए कि वो तिथि कहीं किसी तीर्थंकर आदि की तिथि से, उनके किसी कल्याणक की तिथि से कोई मेल खाती है क्या नहीं, या उस तिथि में कोई विशेष तीर्थंकर आदि का कोई कल्याण हुआ है या नहीं। अगर कोई तीर्थंकर आदि का कल्याण होता है, कल्याणक की तिथि होती है, तो, तो वो अपने आप में शुभ होती है, वह शुभ काल मंगल के रूप में कही जाती है। अगर ऐसा कुछ है तो आप उसे मान लेना, और अगर वो केवल एक लौकिक प्रथा के रूप में एक शनिवारी अमावस्या शनिवारी अमावस्या चल रही है, तो वह किसके लिए चल रही है? तो वो शनि देवता के लिए चल रही है या किसी और देवता के लिए चल रही है, उसी को हमने भी अपने लिए मंगल मान लिया, तो ये हमारी फिर अपने आप में एक मूढ़ता कहलाएगी। तो अपने को ये समझना पड़ेगा कि वह तिथि किस कारण से हम मान रहे हैं, लोकमूढ़ता के कारण से मान रहे हैं या उसको शास्त्रोक्त किसी मंगल किसी पर्व के कारण से या किसी तीर्थंकर के कल्याण आदि होने के कारण से उसको मान रहे हैं, ऐसा आप देख करके खुद निर्णय ले लेना।
योगेंद्र जी ग्वालियर से पूछ रहे हैं, नमस्ते महाराज जी, कक्षा छियालीस में बताया गया कि शीत योनि के पुद्गल प्रदेश शीत प्रकृति के होते हैं, यहाँ पुद्गल प्रदेश, प्रदेश से क्या समझें?
हम्म, हम्म। पुद्गल प्रदेश का मतलब जो उस योनि की उत्पत्ति या उसकी रचना करने के लिए जिन पुद्गलों का वहाँ पर रचना के रूप में समावेश हुआ है, वही वहाँ पर उस पुद्गलों का नाम है, उनके स्पर्श आदि गुणों का वह वहाँ पर वर्णन किया गया है।
ज्योति जी जबलपुर से पूछ रही हैं महाराज जी, अष्टानिका के व्रत में दवाई ले सकते हैं क्या थायराइड की?
अरे भाई, दवाई लेने के लिए अब आपको कैसे मना कर सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम क्या है, हैं? आप कुछ ऐसी प्रॉब्लम होती है दवाई न लें, है ना, रोग आपका बढ़ जाए तो अष्टानिक भी पूरी हो पाए कि नहीं हो पाए, हम्म? तो अब हमने कह दिया दवाई नहीं लो और आप अष्टानिक की 8 दिन भी पूरे ना कर पाओ तो कैसे बनेगा? तो सबसे पहले तो अपने प्राण बचाना है, तो आप अपनी दवाइयाँ अपने हिसाब से अपने लिए खुद ध्यान में रख करके लें। ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि अष्टानिक में कोई दवाइयाँ नहीं खाई जाती हैं या अष्टानिक में कुछ इस तरह से कोई औषधि का सेवन नहीं किया जाता है। देखना चाहिए वो शुद्ध है या अशुद्ध है, बस।
सुशीला जैन जी मकराना से पूछ रही हैं महाराज जी, what is सम्यक दर्शन in an easy way?
In an easy way, Samyak Darshan is always in an easy way, <laughs> है ना। When you believe in the Vitrag Lord, in Nirgranth Guru and the scripture called by the Jinendra Bhagwan, then you may gain the Samyak Darshan. This is the easy way and nothing else.
नमस्ते महाराज जी। अब प्रीति जैन जी आगरा से पूछ रही हैं, नमस्ते महाराज जी, मेरी जिज्ञासा है कि यदि हम नंदीश्वर के व्रत 108 दिन में पूरे करें, चाहे 52 उपवास के साथ, तो इसकी पूजा हम कैसे करें?
जब भी आप व्रत करें, आप उसमें जो 52 पूजाएं दी हुई हैं उसमें से एक एक पूजा एक एक दिन उस व्रत के दिन करते जाएं। तो 52 पूजाएं 52 ही व्रत हैं। आप उसको आराम से जिस दिन आपको व्रत करना हो उस दिन आप एक पूजा करें। अगली बार जब आपका दूसरी बार का व्रत का नंबर आएगा तो दूसरी पूजा करना, तीसरी बार व्रत का नंबर आए तो तीसरी पूजा करना। हाँ, इतना जरूर है कि उस पूजा से आगे और पीछे क्या करना, तो जो उसमें मूल समुच्चय पूजा दी हुई है उस पूजा को पहले करना, फिर उसके बाद 108 अर्घों की वह दूसरी तीसरी नंबर की जो भी पूजा है उस पूजा को करना, अंत में जयमाला अवश्य पढ़ना, शांति पाठ पढ़ करके उसका विसर्जन कर लेना। ये आपके उस दिन की पूजा का कार्यक्रम हो जाएगा।
नमस्ते गुरुवर। अर्पिता जी थांदला से पूछ रही हैं, नमोस्तु गुरुदेव, सम्यक दर्शन के साथ मनुष्य नरक तिर्यंच आयु का बंध हो गया तो वह गत्यंतर सम्यक दर्शन को ले जा नहीं सकता, कारण कि यह सिद्धांत की प्रारूपना है, क्या यह मतलब है?
नहीं, जिसको सम्यक दर्शन होने से पूर्व में आयु का बंध हो जाता है, बाद में जिसको सम्यक दर्शन प्राप्त होता है वह जीव सम्यक्त्व के साथ ही अगली गति में जाता है और वह अगली गति में भी सम्यक दर्शन के साथ वहाँ पर रहता है। इसमें किसी भी तरह से कोई भी सिद्धांत से विरोध नहीं है। ऐसा जीव नियम से अगर कोई दूसरी गति में गया है तो देव गति में जाने में तो कोई बाधा है ही नहीं है, लेकिन मनुष्य और तिर्यंच गति में जाता है तो भोग भूमि में जाता है, इतना बस विशेष है।
स्मिता चौधरी जी छत्तीसगढ़ से पूछ रही हैं महाराज जी, क्या विग्रह गति में जीव का शरीर कार्मण शरीर होता है?
विग्रह गति में जीव के साथ तेजस शरीर भी रहता है, कार्मण शरीर भी रहता है। ये सब तो आप लोगों को अब बहुत अच्छे ढंग से आपके दिमाग में अच्छे ढंग से इस सब धारणा का विषय बन जाना चाहिए, है ना।
अमोल देसाई जी कोल्हापुर से पूछ रहे हैं महाराज जी, सम्मूर्छन जीव बारिश में ही ज़्यादा क्यों दिखाई देते हैं, अन्य समय में कम दिखते हैं?
सम्मूर्छन जीवों के लिए उनके योग्य योनि स्थान बनने चाहिए, उत्पत्ति के योग्य स्थान बनना चाहिए। तो वह स्थान इस तरह के वातावरण में, बरसात आदि के वातावरण में अधिक बनते हैं और इसी के कारण से उन जीवों की उत्पत्ति वहाँ पर अपने आप सहजता में हो जाती है। तो ये सब उस वातावरण के ऊपर निर्भर करते हैं, जहाँ जैसा उन जीवों के लिए योनि स्थान मिलेगा वह वहीं पर उनकी उत्पत्ति हो जाती है।
वीना जैन जी गाजियाबाद से पूछ रही हैं, नमोस्तु भगवान, माता पक्ष के चौरासी लाख योनियों और पिता पक्ष में एक सौ साढ़े निन्यानवे लाख कुल कोटि में क्या अंतर है?
<laughs> ये सब आपने अपने मन से ज़्यादा सोच लिया है कि माता पक्ष की योनि, पिता पक्ष के कुल, ये सब योनियाँ अपने माता पक्ष के अनुसार नहीं है। योनि माने जन्म स्थान है। आप अपनी तरह से कोई भी गणित लगाते हैं, प्रश्न पूछते हैं, तो अब मैं क्या उत्तर दूं? तो ऐसा कुछ नहीं है। कुल कोटि का वर्णन अलग है, योनि का वर्णन अलग है। योनियों का मतलब है उत्पत्ति स्थान। उत्पत्ति स्थान माता से ही होता हो ऐसा नहीं है। सम्मूर्छन आदि जितने भी जन्म होते हैं सब उसी योनि स्थान में आते हैं। तो इसलिए जो है ये चौरासी लाख जो योनि स्थान है वो सभी जीवों के हैं। तो उसमें पृथ्वी का है, जल का है, अग्नि का है, सभी जीव उसमें समाहित हो जाते हैं। कुल कोटि की व्यवस्था अलग है। वह जीवों की जो पुद्गल वर्गणाएं होती हैं उत्पत्ति के स्थान की, योनि स्थान की, उन पुद्गल वर्गणाओं के भेद के कारण से वो कुल कोटि के रूप बनते हैं। इतना विशेष जानना।
मंजू जी जयपुर राजस्थान से पूछिए, पोत योनि के बारे में बताइए महाराज जी।
पोत योनि क्या होती है? पोत जन्म होता है। वो पोत जन्म किस तरह से होता है ये आपको बताया ही है। जो जरायुज ना हो, अंडज ना हो, और इस तरह से इन दोनों जन्मों से जो रहित होगा वो पोत जन्म कहलाएगा। उस पोत जन्म में ही ये लक्षण बताया कि वह जीव उत्पन्न होने के बाद में स्वयं दौड़ने में या चलने में स्वयं समर्थ जल्दी हो जाता है। यही उसका लक्षण है।
सिरिजिणवाणी जग कल्याणी जग जण मद तम मोहरी। जणमण गढ़हर हारी, जम जरा भव रोग हरी। तिथियराणं दिव्यझुणिं जो पड़ई सुणई मय्ये धारई। णाणं सौख मणन्तं धरिय सासद मोख पदं पावै। सासद मोख पदं पावै।।